Hello dear students, welcome to my channel. हम आजकल कर रहे हैं super fast revision plus important questions की सीरीज और class12 के पहले चार चैप्टर्स का रिवीजन और इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुकी हूँ। आज हम चैप्टर नंबर 5 Continuity and Differentiability का रिवीजन करेंगे और कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखेंगे। यहाँ एक बात मैं क्लियर कर दूँ कि लास्ट ईयर भी मैंने यही सीरीज चलाई थी और बच्चों ने कहा कि मैम वो पुराना हो गया, लेकिन मैं आपको बता दूं कि बहुत अच्छे से मैंने चैप्टर नंबर 5 का बहुत अच्छा रिवीजन उस वक्त कराया था। तो अगर यहाँ आपको कुछ दिक्कत लगे तो आप वहाँ से ले सकते हैं, क्योंकि एक घंटे के रिवीजन में इस चैप्टर में, पाँचवें चैप्टर में कम से कम भी 8 एक्सरसाइज आपकी हैं और मिसलिनियस अलग से है, तो एक से डेढ़ घंटे में इतना लंबा रिवीजन नहीं हो सकता। तो मैं मेन मेन बातें आपको बताऊंगी और वो क्वेश्चन सारे उठाने की कोशिश करूंगी जो हर एक्सरसाइज से प्रीवियस ईयर बोर्ड्स एग्ज़ाम में बार-बार आए हुए हैं। इससे एक तो आपके सारे फॉर्मूला, सारा कॉन्सेप्ट, सारा बेसिक क्लियर हो जाएगा, ठीक है। दूसरा, उन्हीं क्वेश्चंस को करने से जो एक दो क्वेश्चन अगर अलग हटकर आ भी जाएंगे तो इतने सारे क्वेश्चन करने के बाद आप उनको करने में भी समर्थ रहोगे, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं और स्टार्ट करने से पहले कहना चाहूँगी कि अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो, ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स को शेयर करो। तो सबसे पहला टॉपिक हमारा होगा भाई आज का Continuity या कॉन्टीन्यूअस फंक्शन। तो बहुत सिंपल सी बात है कि हमने मान लिया कि एफ एक्स, हम बात कर रहे हैं कॉन्टीन्यूअस फंक्शन की, हमने मान लिया एफ एक्स एक रियल वैल्यूड फंक्शन है। थ्रू आउट द चैप्टर हम रियल वैल्यूड फंक्शन की ही बात करेंगे और किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट सी पर हमने इसकी Continuity देखनी है। तो इसका मतलब क्या है? ग्राफिकली Continuity का मतलब होता है बेटा कि आप किसी फंक्शन का ग्राफ ड्रॉ कर रहे हो। मान लो मैंने ये ग्राफ ड्रॉ कर दिया और ये कोई पॉइंट सी है और इस सी पॉइंट पे मैं इस फंक्शन की Continuity देखना चाह रही हूँ, तो मैं क्या देखूंगी कि सी पर जब मैं ग्राफ ड्रॉ कर रही हूँ तो मेरा पेन बिना रुके, बिना पेपर से उठे मेरा ग्राफ ड्रॉ हो जाए, मेरा ग्राफ कॉन्टिन्यूस हो, उसमें कहीं ब्रेक ना आए। ब्रेक इन द सेंस ऐसा ना हो कि सी से पहले तो मेरा फंक्शन ये था और सी के बाद मेरा ये बन गया फंक्शन। तो अब आप देखो कि सी पर मेरे फंक्शन में यहाँ ब्रेक आ गया, मैंने यहाँ तक की लाइन अलग खींची, फिर मैंने पेन उठाया और ये लाइन मैंने आगे खींची। तो सी पर इस ग्राफ में, अगर मैं इस ऊपर वाले ग्राफ की बात करती हूँ जो दो लाइन से रिप्रेजेंट हो रहा है तो ब्रेक आ रहा है, लेकिन अगर मैं इस वाले ग्राफ की बात करती हूँ तो सी पॉइंट पर कोई भी ब्रेक नहीं आ रहा, तो ये कॉन्टीन्यूअस फंक्शन है। सुन ले मेरी बात, हम बात कर रहे हैं Continuity At a particular point. पहले वो पॉइंट मैंने सी ले लिया, तो सी पर जब मैं Continuity देखती हूँ तो ग्राफिकली क्या मतलब हो कि ग्राफ टूटे नहीं। अब ग्राफ से क्या मतलब है, आप इस पर वैल्यू ले रहे हो, फिर इस पर ले रहे हो, फिर इस पर ले रहे हो, यानी ऐसे जा रहे हो और फिर आप ऐसे जा रहे हो, तो ये आप इधर से लेफ्ट हैंड साइड से अप्रोच कर रहे हो, इधर से राइट हैंड साइड से अप्रोच कर रहे हो, और ये सी पर फंक्शन की वैल्यू है। तो एक सिंपल सा रिजल्ट आपने ध्यान रखना है कि अगर सी पॉइंट पर फंक्शन की लेफ्ट हैंड लिमिट एग्जिस्ट करती है, अगर सी पॉइंट पर फंक्शन की राइट हैंड लिमिट एग्जिस्ट करती है और वो दोनों इक्वल हैं और वो फंक्शन की सी पॉइंट पर वैल्यू के इक्वल हैं, तो हम कहेंगे कि the function f x is continuous at a given point C. अगर हमें किसी पॉइंट पर फंक्शन की Continuity चेक करनी है तो हम उस पर left hand limit, right hand limit और वैल्यू चेक करेंगे। दोनों लिमिट्स एग्जिस्ट करें, इक्वल हों और वो वैल्यू के इक्वल हैं, then function is said to be continuous at that point. Clear है यहाँ तक बात, आपको समझ आई बात? अब इसके लिए लिमिट की भी दो बातें आ जाती हैं। अगर आपको फंक्शन इस टाइप का दे रखा है, मान लीजिए आपको ये दे दिया एक फंक्शन कि x square plus one if x is not equal to zero और x जीरो के इक्वल है तो फंक्शन की वैल्यू वन है। ध्यान देना, check the continuity of the function at x is equal to zero. Zero पे आपने Continuity चेक करनी है तो जीरो पे जो वैल्यू आ रही है दैट इज वन। भाई जीरो पे जो वैल्यू आ रही है वो वन है। और अब बात करते हैं जीरो पे लिमिट की, तो इस तरह के फंक्शंस में आपने कोई लेफ्ट और राइट लिमिट नहीं लेनी है। नॉन जीरो वैल्यूज के लिए पूरे का पूरा ये फंक्शन, और ये पॉलिनोमियल फंक्शन है, ठीक है। आप इसकी लेफ्ट लिमिट लोगे, राइट लोगे, इक्वल ही आ जाएगी, तो आप इसकी लिमिट डायरेक्ट ले लो भाई। Limit of f x, x tends to zero, direct ले लो तो ये हो जाएगी limit x tends to zero x square plus one, यहाँ जीरो रखोगे तो zero square plus one, one आ गई। जीरो पर फंक्शन की लिमिट वन आ रही है, जीरो पर फंक्शन की वैल्यू वन आ रही है, दोनों इक्वल है, तो हम कह सकते हैं कि ये हमारा फंक्शन जीरो पर कॉन्टिन्यूस है। लेकिन अगर इसी फंक्शन को कह दे कि ग्रेटर देन जीरो के लिए तो ये फंक्शन है, और x लेस देन जीरो के लिए आपका ये फंक्शन है। अब चेक करो, अब इस केस में आप राइट हैंड लिमिट यहाँ से चेक करोगे, लेफ्ट हैंड लिमिट यहाँ से चेक करोगे और वैल्यू आपको गिवन है, ठीक है। तो राइट हैंड लिमिट जब आप यहाँ चेक करोगे तो जीरो प्लस वन वन आएगी, लेफ्ट हैंड लिमिट भी जीरो प्लस वन वन आएगी और वैल्यू भी वन आ रही है, तो फंक्शन कॉन्टिन्यूस है। लेकिन अगर इसी को यहाँ ये x माइनस वन कर दे तो जो लेफ्ट हैंड लिमिट है वो आपकी माइनस वन आ जाएगी। समझे मेरी बात को कि जो राइट हैंड लिमिट है वो प्लस वन आएगी, Left hand limit minus one आएगी और दोनों इक्वल नहीं है तो function is discontinuous at zero. तो ये किसी पर्टिकुलर पॉइंट पर Continuity की हम बात कर रहे हैं। अब जब हम Continuity एट ए पॉइंट की बात करते हैं तो मैं आपको बता दूं कि ncert के आपके कोई पहले तीन, चार, पाँच और बहुत सारे शुरू के एग्जाम्पल्स हैं, कोई सात आठ एग्जाम्पल्स हैं जो कि वन पॉइंट पर Continuity के हैं, तो आप डायरेक्ट उन्हें कर सकते हो। लेकिन उनमें से कोई भी आपका एग्ज़ाम में टू मार्क्स में, फोर मार्क्स में, सिक्स मार्क्स में नहीं आया है, ठीक है। और यहाँ इसको कराने से आगे बढ़ने से पहले मैं एक बात और बता दूं, मार्क्स नहीं बताए मैंने आपको, दो बातें मैं यहाँ क्लियर कर देना चाहती हूँ कि सबसे पहले तो इस चैप्टर में से वन मार्क का वन क्वेश्चन आएगा, टू मार्क्स के टू क्वेश्चन आएंगे और फोर मार्क्स का एक, ये मार्क्स हैं और ये नंबर ऑफ क्वेश्चंस हैं, तो एक ही क्वेश्चन आएगा। तो टोटल नाइन मार्क्स आपको ये चैप्टर देने जा रहा है। बात नंबर दो, इस चैप्टर के प्रीवियस ईयर के जितने भी MCQ हैं या जितने भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस हैं वो ऑलरेडी मेरे चैनल पर अपलोडेड हैं, ठीक है। उनका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, या आप telegram पे मुझे ज्वाइन करें, वहाँ मैं डाल दूंगी उनको। मैंने पहले भी कई बार उनका लिंक शेयर किया है। तो वन मार्क के सारे क्वेश्चंस आप वहाँ से देख सकते हैं। अब बच जाते हैं टू और फोर मार्क्स के क्वेश्चन, जिन्हें मैं एक्सरसाइज वाइज यहाँ पर लेकर चलूँगी, जो प्रीवियस ईयर में बार बार आपसे पूछे जा रहे हैं। अब ये जो क्वेश्चन था, सबसे पहले तो आपको लॉजिक समझ आ गया कि भाई लिमिट्स और वैल्यू अगर इक्वल है तो फंक्शन किसी एक पॉइंट पर कॉन्टिन्यूस होता है। अब ये पॉइंट गिवन था, दो एग्जाम्पल मैंने लिए, पॉइंट गिवन था तो आपने लिमिट निकाल दी, वैल्यू निकाल दी, आपने Continuity दिखा दी। लेकिन अब आपको कह दें कि show that the function, show that the function e raise to power x is continuous function. अब ये बात आपको कह दें, शो करो कि ये एक कॉन्टिन्यूस फंक्शन है। अब पॉइंट तो आपको नहीं दे रखा कि किस पॉइंट पर Continuity डिस्कस करें। जब इस तरह का क्वेश्चन आपसे पूछा जाए तो आपने हर रियल नंबर पे इसकी Continuity डिस्कस करनी है। एक बात और बता दूं, अभी मैंने आपको केवल सी पे Continuity बताई थी। मान लीजिए कोई फंक्शन है वो ए से बी तक के डोमेन में डिफाइन है, क्लियर। सी पे सी पे आपने Continuity बता दी। अब आपको ये पूछ ले कि इस पूरे के पूरे डोमेन में कॉन्टिन्यूस है या नहीं है, तो डोमेन के हर पॉइंट पर जब फंक्शन कॉन्टिन्यूस होगा तब हम कहेंगे कि ये फंक्शन पूरे के पूरे डोमेन में कॉन्टिन्यूस है। अब हर पॉइंट पर Continuity चेक करना तो बहुत मुश्किल है। और अब इस क्वेश्चन पे आ जाओ कि e raised to power x is a continuous function, तो इसको हर रियल नंबर पे कॉन्टिन्यूस दिखाना है, तो आप क्या करो, कोई general let a is any real number, a कोई हमने रियल नंबर ले लिया तो ए पर इसको एफ एक्स नाम दे दो, फंक्शन को एफ एक्स नाम दे दो, ए पर इसकी वैल्यू निकालो, क्या आएगी, e is to power a. और ए पर जब आप इसी फंक्शन की लिमिट निकालोगे बेटा तो वो लिमिट भी आएगी e is to power a और दोनों बराबर आ जाएंगी। तो हम क्या कहेंगे, हम कहेंगे कि f x is continuous at x is equal to a, और ए एक आर्बिट्रेरी रियल नंबर है। जब एक आर्बिट्रेरी नंबर पर कॉन्टिन्यूस है तो इस तरह के हर रियल नंबर पर ये कॉन्टिन्यूस होगा। तो यहाँ आप लिख दो for all a belonging to R, हर ए पर कॉन्टिन्यूस है तो पूरे का पूरा फंक्शन क्या कहलाएगा, कॉन्टिन्यूस फंक्शन कहलाएगा। यानी कि जब भी आप इस फंक्शन का कहीं भी ग्राफ ड्रॉ करोगे वो पूरे का पूरा कॉन्टिन्यूस चलेगा, बिना ब्रेक के चलेगा। अब जब इस इंटरवल की बात चल रही तो आपको ये भी देखना है कि अगर ये इंटरवल क्लोज्ड है, मान लो आपको कह दिया जाए कि क्लोज्ड इंटरवल ए बी में फंक्शन की Continuity चेक करो, तो बीच के हर पॉइंट पर तो हम चेक कर देंगे, लेकिन जब हम ए के बारे में बात करते हैं तो ए के लेफ्ट में तो हमारा फंक्शन है ही नहीं, तो फिर हम कैसे चेक करेंगे। इन that case यहाँ आप ए पर left right limit of the function और वैल्यू को चेक करोगे, अगर दोनों इक्वल है तो ए पे Continuity आ जाएगी, और बी पर आप चेक करेंगे left limit of the function and the value, अगर इक्वल है तो बी पर Continuity आ जाएगी, और बीच के सभी पॉइंट्स पर तो आपने लेफ्ट राइट और लिमिट और वैल्यूज़ को आपने चेक करना है। समझ आ गई बात? दो बातें अभी तक मैंने आपको बताई हैं। Continuity of a function at a particular point only at one point, तो आपने उस पर्टिकुलर पॉइंट पर फंक्शन की लिमिट्स एंड वैल्यूज़ निकालनी है। लिमिट अकॉर्डिंगली आपने क्वेश्चन में देखना है कि left and right hand limit निकालनी पड़ रही है या सिंगल एक बार में लिमिट आपकी आ रही है, और वो अगर वैल्यू के इक्वल है then function is continuous at that given point. अगर नहीं है दोनों में से बराबर या लेफ्ट राइट या वैल्यू कुछ भी बराबर नहीं आ रहा कहीं भी, तो function is said to be discontinuous at that point. दूसरी बात, पॉइंट के बाद आ जाओ इंटरवल पे, पॉइंट से पॉइंट्स मिलकर आपका इंटरवल बन जाता है। अगर किसी इंटरवल में हमने क्लोज इंटरवल में Continuity चेक करनी है तो लेफ्ट एंड पॉइंट पर आपने राइट लिमिट और वैल्यू देखनी है, राइट एंड पॉइंट पर आपने लेफ्ट लिमिट और वैल्यू चेक करनी है, बीच के पॉइंट्स पर सब पर Continuity आपको चेक करनी पड़ेगी, which is a very large process. तो ऐसा नहीं करना है, उसके लिए हमने उस इंटरवल का कोई जनरल पॉइंट लेना है, उस जनरल पॉइंट पर अगर Continuity है तो throughout the interval function continuous होगा, अदरवाइज फंक्शन कॉन्टिन्यूस नहीं होगा।
आ रही है मेरी बात समझ में? अभी इसी कॉन्सेप्ट पर मैं कुछ दो चार क्वेश्चंस आपको कराती हूँ जो प्रीवियस ईयर में आए हैं, इनसे आपका बेस भी क्लियर हो जाएगा और क्वेश्चंस की प्रैक्टिस भी हो जाएगी। ये देखिए आपको स्क्रीन पर दो क्वेश्चन दिखाई दे रहे होंगे। मैंने पहले बता दिया था वन मार्क के सारे क्वेश्चंस का सॉल्यूशन मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुकी हूँ प्रीवियस ईयर से। ये आपका 5.1 का एटीन्थ क्वेश्चन है जो कि 2012 में और 20 में आया है, और वो 5.1 का इलेवेंथ क्वेश्चन है जो 2020 में आया है। स्टेटमेंट थोड़ी अधूरी लिखी है मैंने, आप अपनी बुक से कंफर्म कर सकते हो। For what value of lambda, ये फंक्शन आपको गिवन है, lambda into x square minus two x if x is less than equal to zero, four x plus one if x is greater than zero. ये कहता है कि for what value of lambda, lambda की किस वैल्यू के लिए this function is continuous at x is equal to zero, कि लैम्डा की जगह क्या रखें कि ये फंक्शन जीरो पे कॉन्टीन्यूस आ जाए। पहला बात, पहली बात। दूसरी ये कहता है कि x is equal to one के लिए आपका क्या विचार है कि वन पे ये कॉन्टीन्यूस होगा या नहीं होगा। अब मेरी बात सुन लो, वो भी कुछ इसी तरह का क्वेश्चन है। जब हमारे क्वेश्चंस में ऐसे ब्रेक आ जाए और ब्रेकिंग पॉइंट पर ही आपसे Continuity पूछी जाए तो लेफ्ट लिमिट और राइट लिमिट आपको अलग-अलग निकालनी पड़ेंगी। दूसरी बात, अगर आपका क्वेश्चन केवल दो नंबर का है तो आप उसमें एच वाला मेथड अप्लाई नहीं करोगे। मैं एक क्वेश्चन आपको बिना एच वाले मेथड से कराऊंगी और एक क्वेश्चन मैं आपको एच वाले मेथड से कराऊंगी ताकि आपको दोनों कंसेप्ट्स क्लियर हो जाए। तो अब हम यहाँ सबसे पहले बात करते हैं x is equal to zero पे। X is equal to zero के लिए जब लेस देन है तो फंक्शन ये है, तो मैं पहले निकालती हूँ लेफ्ट हैंड लिमिट। तो लेफ्ट हैंड लिमिट क्या हो जाएगी, limit x tends to zero minus f x, ये हो जाएगी limit x tends to zero minus f x की वैल्यू आ जाएगी lambda into x square minus two x. अगर ये आपका टू मार्क्स का क्वेश्चन है तो आप यहाँ जहाँ जहाँ एक्स है वहाँ डायरेक्ट इस लिमिट को पुट कर दो डायरेक्ट, ठीक है। तो मैं यहाँ जीरो पुट करने जा रही हूँ तो जीरो माइनस जीरो ये जीरो हो जाएगा और लैम्डा इंटू जीरो आपकी जो लेफ्ट हैंड लिमिट है वो जीरो आ जाएगी। सुने ध्यान से। और जब मैं बात करती हूँ राइट हैंड लिमिट की तो limit x tends to zero plus f x, तो ये आपकी लिमिट आएगी limit x tends to zero plus into four x plus one, यहाँ जीरो रखूँगी तो जीरो प्लस वन वन आ जाएगी। लेफ्ट लिमिट और राइट लिमिट इक्वल नहीं आ रहे हैं। जब लिमिट ही इक्वल नहीं आ रही तो Continuity की तो बात ही नहीं उठती। अब बात आई थी लैम्डा के बारे में, भाई लैम्डा की जगह चाहे एक रख लो, चाहे हजार रख लो, चाहे लाख रख लो, इसने जीरो ही बनना है और इसने वन ही बनना है। लैम्डा का यहाँ कोई असर आ ही नहीं रहा, नहीं आ रहा तो जीरो पे ये फंक्शन किसी भी हालत में कॉन्टिन्यूस नहीं हो सकता। तो आप यहाँ लिखोगे for no value of lambda, lambda के किसी भी वैल्यू के लिए f x is continuous at x is equal to zero. बात को समझना, भाषा को पकड़ना। For no value of lambda f x is continuous, lambda के किसी वैल्यू के लिए कंटिन्यूअस नहीं है, ठीक है। या आप ऐसे भी लिख सकते हो कि f x is not continuous at x is equal to zero for any value of lambda. भाषा समझ आ गई। एफ एक्स इज, यहाँ नोट लगाते हो तो यहाँ मत लगाना, यहाँ लगाते हो तो यहाँ मत लगाना, सिंपल सी इंग्लिश बताई है मैंने। अब बात आ जाती है वन पे Continuity की। अब वन पे और चेक कर लो भाई, वन पे वैल्यू चेक करने के लिए अब आप देखो कि वन जो है वो तो जीरो से बड़ा है। जब मैं x is equal to one की बात करती हूँ तो वन तो जीरो से बड़ा है, और जीरो से बड़ा है तो हमारा तो यही अकेला फंक्शन रह गया फोर एक्स प्लस वन। तो इसमें जब वैल्यू निकालोगे वन पे तो भी कितनी आएगी, फोर इंटू प्लस वन यानी फाइव। और जब तुम एफ एक्स की लिमिट निकालोगे वन पे तो भी कितनी आएगी, फाइव, दोनों बराबर है तो वन पे कॉन्टिन्यूस हो जाएगा ये फंक्शन, ठीक है। कहानी समझ आ गई, ये था डायरेक्ट। अब इस पे आ जाओ, ये आपका 5.1 का इलेवेंथ क्वेश्चन है। F x is continuous और not at x is equal to two, दो पे कॉन्टिन्यूस है या नहीं ये बताना है। तो पहले तो लिमिट देखो, लेफ्ट हैंड लिमिट ध्यान देना है। लिमिट ऐसे भी लिखी जाती है, x टेंड्स टू कितने पे चेक करनी है भाई, टू पे चेक करनी है, टू पे लिमिट चेक करनी है, ब्रेकिंग पॉइंट पे चेक करनी है। तो टू के लेफ्ट में फंक्शन अलग है, टू के राइट में अलग है। Limit x tends to two minus f x, तो ये हो जाएगा बेटा limit x tends to two minus. अब ध्यान देना टू से लेफ्ट के लिए फंक्शन है एक्स क्यूब माइनस थ्री, फिर वही बात आ जाती है, अगर टू मार्क्स का क्वेश्चन है तो भाई डायरेक्ट यहाँ दो रख दो, टू क्यूब यानी एट माइनस थ्री फाइव हो जाएगा। लेकिन अब मैं आपको एच वाला मेथड और बताने जा रही हूँ। हम यहाँ क्या करते हैं कि एक्स को पुट कर देते हैं टू माइनस एच, टू के लेफ्ट से आ रहा है ना तो टू माइनस समथिंग। सारी डिटेल मैंने जब चैप्टर नंबर फाइव कराया है बहुत ज़्यादा डिटेल में मैंने समझाने की कोशिश वहाँ की हुई है, तो जिन बच्चों ने देखा होगा उन्हें समझ आ जाएगा। अब तो लास्ट मोमेंट पे आपको सारा बस ब्रीफिंग ही आपको यहाँ देखना है, ब्रीफ में सारा समझना होगा। तो x की जगह टू माइनस एच रख दो, एज जैसे ही x टू पे लेफ्ट में जा रहा है तो h कहाँ जा रहा है, जीरो पे। तो ये पूरी की पूरी जो लिमिट है लेफ्ट हैंड लिमिट, ये पूरी क्या बन जाएगी, ध्यान देना, लिमिट x की जगह आप रखने जा रहे हो two minus h cube, x की जगह आप रखने जा रहे हो two minus h cube minus three, और लिमिट हो गई h टेंड्स टू जीरो, तो यहाँ h की जगह जीरो रख दो तो क्या आएगा, टू माइनस जीरो यानी टू, यानी कि टू का क्यूब माइनस थ्री, और आठ में से तीन गए कितना आ गया, पाँच। ये है एच वाला मेथड। तो बात वही बन जानी थी पॉलिनोमियल के अंदर, आप डायरेक्ट टू क्यूब माइनस थ्री भी रख सकते थे, लेकिन अगर ये फोर मार्क्स में आए तो आपने एच वाले मेथड से करना है। और आगे बढ़ते फोर मार्क्स में वैसे Continuity से दिख नहीं रहा मुझे कोई क्वेश्चन, आगे जाके है, सिक्स वालों में तो था, लेकिन अब आप प्री बोर्ड का पैटर्न हम देखते हैं, सैम्पल पेपर का देखते हैं, तो सिक्स मार्क्स में तो आने का कोई चांस नहीं है। हाँ, फोर मार्क्स में Continuity का आ रहा है प्री बोर्ड में भी। चलिए अब भाई आगे बढ़ो तो राइट हैंड लिमिट ले लो, limit x tends to two plus और ये आ जाएगी value x square plus one. यही मैं कर देती हूँ, एक्स को मैं रख देती हूँ two plus h, as x tends to two plus h tends to zero, तो ये लिमिट बन जाएगी एच टेंड्स टू जीरो और यहाँ रखोगे टू प्लस एच का whole square plus one, h की जगह जीरो रखो, two plus zero two, two का स्क्वायर कितना हो जाएगा फोर प्लस वन यानी फाइव। लेफ्ट हैंड लिमिट भी फाइव और राइट हैंड लिमिट भी आपकी फाइव। और टू पे वैल्यू फाइंड करो तो टू के लिए आपका फंक्शन ये है, तो जब आप इसकी टू पे वैल्यू निकालोगे तो वो बनेगी टू क्यूब माइनस थ्री यानी फाइव। तो आप राइट कर सकते हो कि left hand limit is equal to right hand limit is equal to the value. So this function is continuous at x is equal to two. ठीक है, तो इस टाइप के और भी बहुत क्वेश्चन है, लेकिन इन दोनों से मुझे लगता है कि आपको काफ़ी कुछ क्लियर हुआ होगा। फिर भी कोई डाउट रहता है कमेंट बॉक्स में लिखा करो मुझे। आगे चलें, ये देखिए बेटा, अब स्क्रीन पर दो क्वेश्चन तो मैंने यहाँ लिखे हुए हैं और यहाँ पर मैंने 5.1 के कुछ क्वेश्चन नंबर डाले हैं 8, 11, 13, 18, 26, 29 एंड 30। ये कुछ प्रीवियस ईयर्स में बार बार रिपीट होने वाले क्वेश्चन हैं। Continuity के क्वेश्चन आपको वन, टू और फोर मार्क्स में मिल रहे हैं। सिक्स मार्क्स के लिए आज तक भी Continuity में से कोई क्वेश्चन नहीं आया है। हाँ, कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं Continuity के जो कि आपकी बुक में नहीं है, दो तीन है, छोटे छोटे हैं, उन्हें इनके बाद मैं डिस्कस करूंगी। ये दोनों क्वेश्चन आपकी एक्सरसाइज में से ही हैं। तो ये छः सात क्वेश्चन हैं जिनमें से दो मैं करा चुकी हूँ और दो मैं ये फटाफट अब आपको बताने जा रही हूँ, क्योंकि इनमें थोड़ा थोड़ा फ़र्क है। क्या फ़र्क है उसको आपने समझना है। बेशक Continuity है, टॉपिक भी वही है, लेकिन कॉन्सेप्ट समझना है कि बुक वाला पूछ क्या रहा है। ये पूछ रहा है कि this function is continuous at x is equal to zero और नॉट. ठीक है, तो जीरो पे आपने लेफ्ट और राइट लिमिट और वैल्यू चेक करनी है। अब फंक्शन का नेचर देखो भाई, फंक्शन क्या है, मॉड एक्स फंक्शन है, <clears throat> sorry mod x by x, जब एक्स जीरो नहीं है। अगर एक्स जीरो नहीं है तो या तो एक्स जीरो से बड़ा है या फिर जो एक्स है हमारा वो जीरो से छोटा है। सुनना मेरी बात को, क्लियर है भाई। जीरो पे तो वैल्यू क्या आ गई, जीरो आ गई। ठीक है, अब मैंने इसको यहाँ पे ऐसे का ऐसा लिख दिया है, लेकिन आपको ये पता होना चाहिए कि मोड एक्स में अगर x पॉजिटिव हो तो ये x ही रहता है और अगर x नेगेटिव हो तो माइनस एक्स हो जाता है। इलेवेंथ में बहुत अच्छे से मैंने मॉडुलस फंक्शन समझा रखा है, ट्वेल्थ में भी समझा रखा है।
तो ये जो वैल्यू है, क्योंकि यहाँ पर x पॉजिटिव है, x नॉन जीरो है, नॉन जीरो है का मतलब या तो जीरो से बड़ा है या छोटा है, तो जीरो से बड़ा है तो ये तो x बन जाएगा, और जीरो से छोटा है तो फंक्शन ही, मैं फंक्शन को ही छेड़ रही हूँ, अभी मैं लिमिट वगैरह कुछ भी नहीं निकाल रही, तो माइनस एक्स हो जाएगा। तो जब तुम इधर आओगे तो x से x कटकर वन हो जाएगा अगर x पॉजिटिव है, माइनस वन हो जाएगा अगर x नेगेटिव है, और जीरो हो जाएगा अगर x की वैल्यू जीरो है। क्लियर है? तो आपके फंक्शन को अगर हम जीरो पे चेक करें तो जो लेफ्ट हैंड लिमिट है वो माइनस वन आ रही है, इन शॉर्ट बता रही हूँ मैं आपको, और जो राइट हैंड लिमिट है जीरो पे, जीरो पे राइट हैंड लिमिट है वो प्लस वन आ रही है, जो कि बराबर नहीं है। तो ये फंक्शन जीरो के लिए बिल्कुल भी कॉन्टीन्यूस फंक्शन नहीं है। बात समझ आ गई? इस फंक्शन में केवल जीरो पर Continuity डिस्कस करनी थी, तो जीरो पे हमने इसको टू पार्ट्स में ब्रेक करा, पॉजिटिव नेगेटिव, हमने देखा दोनों अलग अलग आ रहे हैं। इस पे आ जाओ भाई, ध्यान देना, इज दिस फंक्शन कॉन्टीन्यूस, बस इतना सा पूछा है, क्या ये कॉन्टीन्यूस है, कहाँ, किस पे, कौन सा डोमेन है, क्या पॉइंट है, कुछ नहीं दे रखा। तो इस तरह के क्वेश्चन को आपने बड़ा डीपली डिस्कस करना है, अच्छे से डिस्कस करना है। ये पूरे का पूरा फंक्शन हर रियल नंबर के लिए कॉन्टीन्यूस चेक करना है आपने। समझ में आ रही है बात? उसने ये नहीं कहा वन पे चेक करो जीरो पे, अभी तक जितने तीन क्वेश्चन मैंने कराए तीनों में पॉइंट्स मेंशन थे, इसमें पॉइंट मेंशन नहीं है। पूरी की पूरी रियल लाइन आपने लेनी है, लेकिन इस फंक्शन में वन पे ब्रेक है तो भैया ये जीरो है बेटा, वन है, टू है, थ्री है, माइनस वन है। अगर मैं ये वन ले लूँ तो पूरी की पूरी रियल लाइन में नंबर्स या तो वन से ग्रेटर हैं या वन से लेस हैं या वन है, ठीक है, पूरा का पूरा रियल नंबर आ जाएगा। अगर मैं वन ले लूँ, वन से बड़े सारे नंबर ले लूँ और वन से लेस सारे नंबर ले लूँ और हर एक पे कॉन्टीन्यूस दिखा दूँ, तो मेरा फंक्शन पूरे के पूरे रियल नंबर पे कॉन्टीन्यूस हो जाएगा। समझ में आ रही है बात? हम इसको कोई सिंगल पॉइंट ए लेके प्रूव नहीं कर सकते। तो अब आपको इस फंक्शन को शो करना है कि ये मतलब प्रूव करना है कि कॉन्टीन्यूस है भी या नहीं है, नहीं है तो किन पॉइंट्स पर कॉन्टीन्यूस नहीं है। ये बात भी आपसे पूछी जा सकती है कि find the point of discontinuity of this function, इसी को बदल दे, find the points of discontinuity of the function, वो पॉइंट बताओ जिन पे कॉन्टीन्यूस नहीं है, फिर वही बात आ जाएगी। तो हम यहाँ क्या कर लेते हैं कि आर या set of real number is divided in three parts. हम तीन केस ले लेते हैं। केस नंबर एक, जब x एक से कम है, जब x एक से कम है, जब x एक से कम है तो जो हमारा फंक्शन है वो क्या है, x प्लस फाइव है। और ये कैसा फंक्शन है, पॉलिनोमियल फंक्शन है। पॉलिनोमियल फंक्शन ऑलवेज कॉन्टिन्यूस होता है। कुछ बातें आपने याद रखनी है कि polynomial function sine x, cos x, e की पावर एक्स, ये सब हमेशा क्या होते हैं, कॉन्टिन्यूस फंक्शन होते हैं। कोई भी पॉलिनोमियल अगर फिर भी ना समझ आए, वन से लेस इसकी वैल्यू ए रख लो, ए पे लिमिट कितनी आएगी, ए प्लस फाइव, ए पे वैल्यू कितनी आएगी, ए प्लस फाइव, दोनों बराबर है तो फंक्शन ए पे कॉन्टिन्यूस हो जाएगा। ए हमने क्या लिया था, वन से छोटा कोई भी पॉइंट, तो इसको आप डायरेक्ट लिख दो विच इज़ ऑलवेज कॉन्टिन्यूस, क्योंकि ये पॉलिनोमियल है ना, तो ये ऑलवेज क्या हो जाएगा, कॉन्टिन्यूस। जब हमने वन से छोटे सारे पॉइंट्स लिए तो हर पॉइंट के लिए हमारा फंक्शन x प्लस फाइव बन रहा था, स्ट्रेट लाइन बनेगी भाई, जीरो रखोगे पाँच आएगा, माइनस एक रखोगे चार आएगा, और इस तरह से इसका ग्राफ कुछ ऐसे आ जाएगा। कॉन्टिन्यूस आ रहा है, कॉन्टिन्यूस आ रहा है। अब आ जाओ, जब x की वैल्यू एक से बड़ी है, जब x की वैल्यू एक से बड़ी है तो हमारा फंक्शन क्या है, x माइनस फाइव है। इस केस में भी फंक्शन क्या हो जाएगा, कॉन्टिन्यूस हो जाएगा, स्ट्रेट लाइन जाएगी। भाई दो रखोगे तो वैल्यू माइनस तीन आएगी, तीन रखोगे तो माइनस दो, ये भी कुछ ऐसे जाएगा। अब बात आ जाती है वन पे। वन पे देखना है दोनों मिल रहे हैं या नहीं, ठीक है। वन से लेस जितने भी पॉइंट्स हैं उन पे x प्लस फाइव है, वन से ग्रेटर पे x माइनस फाइव है। अब तीसरा केस ले लो, जब x वन है तो वन पे तो ब्रेक आ गया, वन पे तो ब्रेक आ गया, तो अब लेफ्ट लिमिट निकालो, राइट लिमिट निकालो और वैल्यू निकालो। तो वन पे जब तुम लेफ्ट हैंड लिमिट निकालोगे तो जो फंक्शन लोगे वो ये लोगे x प्लस फाइव। यहाँ डायरेक्ट वन रखो, वन प्लस फाइव कितना आ जाएगा, सिक्स। और जब तुम राइट हैंड लिमिट निकालोगे, limit x tends to one plus, तो फंक्शन है x माइनस फाइव, वन रखो तो one minus five minus four, जो कि इक्वल नहीं है। वन पे <coughs> लेफ्ट हैंड लिमिट आ रही है छः, ये देखो तुम ग्राफ को थोड़ा सा समझने की भी कोशिश करो, ये कहीं छः के आसपास ही जा रहा है। और राइट हैंड लिमिट कितनी आ रही है, माइनस फोर। जब हम राइट साइड से ऐसे आ रहे हैं तो हमारा फंक्शन नीचे माइनस फोर पे जा रहा है, दोनों पे अलग अलग वैल्यू दे रहा है। मतलब मेरा ग्राफ ऐसे जाएगा, फिर मुझे पेन उठाना है, फिर मुझे दोबारा ग्राफ ड्रॉ करना है, तो मेरा फंक्शन वन पे कॉन्टीन्यूस नहीं है। तो ये पूछ रहा था कि क्या ये फंक्शन कॉन्टीन्यूस है, तो हम कहेंगे नो, It is not continuous, it is discontinuous at x is equal to 1। आप लिखोगे दिस फंक्शन, मैं हर तरीके से बता रही हूँ इसको, जो बुक वाले की भाषा है वो कुछ भी हो सकती है क्वेश्चन पेपर में। डिसकॉन्टिन्यूस पूछे तो लिख दो yes it is discontinuous at x is equal to 1, continuous पूछे तो no it is not continuous, it is discontinuous at x is equal to 1। तो ये क्वेश्चन थोड़ा डिफरेंट था उनसे हटकर। अब ये मैंने 5.1 के आपको क्वेश्चन बता दिए, कोई प्रॉब्लम आपको इनमें आएगी नहीं। एक दो क्वेश्चन Continuity के मैं वो देख रही हूँ अब जो आपकी बुक में कहीं नहीं है ncert में। अब ये दो क्वेश्चन ऐसे हैं जो लास्ट ईयर के एग्जाम्स में आए हुए हैं। ये हैं, ये वाला जो क्वेश्चन है ये ध्यान दो, है तो काफ़ी पुराना, लेकिन पुराना इन द सेंस कि ये 2009 में, 11 में, 14 में और लेट मी चेक 2010 में चार बार आया हुआ है। बिल्कुल भी मुश्किल हमारा क्वेश्चन ये नहीं है। और इससे अगला जो मैं ले रही हूँ ये वाला आया हुआ है 2003 में, 8 में और 10 में, ठीक है। तो मैं आपको सिर्फ कराना चाह रही हूँ, बाई चांस आ जाए तो आपने परेशान नहीं होना है। 3 में, 8 में और 10 में हम जितने भी प्रीवियस ईयर के ले रहे हैं वो 2010 के बाद ले रहे हैं, तो उनमें बुक से बाहर कुछ नहीं आया है। फिर भी ये भी कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं है। ये फंक्शन दे रखा है mod x minus two by two minus x, x is, x is not equal to two और minus one if x is equal to two is continuous और not at x is equal to two. Two पे Continuity आपने बतानी है या नहीं, तो 2 पे फिर वही मॉडुलस वाली बात आ गई। एक सिंपल सा फंडा आपने समझना है मोड फंक्शन का। मोड एक्स माइनस टू को जब मैं खोलती हूँ, अगर ये अंदर वाली वैल्यू मेरी पॉजिटिव है तो x minus two as it is आ जाएगा, और अंदर वाली वैल्यू मेरी अगर नेगेटिव है तो ये इसी का नेगेटिव आ जाएगा। क्लियर है? और आगे बढ़ो, ये x minus two greater than zero का मतलब है x greater than two, two उधर चला गया तो फंक्शन रह जाएगा x माइनस टू, और x अगर 2 से लेस है तो ये माइनस अंदर जाएगा, फंक्शन बन जाएगा 2 माइनस एक्स। ये कहानी आपने समझनी है और इसको समझते हुए इस फंक्शन को ब्रेक देना है आपने कि जब x 2 नहीं है तो या तो 2 से बड़ा है या 2 से छोटा है। जब x 2 से बड़ा है तो मॉडुलस की वैल्यू x माइनस टू आ रही है, तो ये तो बन गया x माइनस टू, नीचे आ गया 2 माइनस एक्स। जब x 2 से लेस है तो ये ऊपर वाला बनता है 2 माइनस एक्स और नीचे भी 2 माइनस एक्स, और जब x की वैल्यू 2 है तो फंक्शन माइनस वन है। और आगे बढ़ो, अरे x माइनस टू से 2 माइनस एक्स काटोगे माइनस वन आएगा, इसको इससे काटोगे 1, तो जब x 2 से ग्रेटर है तो फंक्शन माइनस वन है। मैं लिमिट नहीं निकालती, मैं पहले फंक्शन को ही सॉल्व कर रही हूँ।
और टू से लेस है तो फंक्शन वन है, और टू पे वैल्यू कितनी है, माइनस वन। अब टू पे लेफ्ट हैंड लिमिट देखोगे तो वन है कांस्टेंट, ग्रेटर देन पे देखोगे यानी राइट हैंड लिमिट है तो माइनस वन है, दोनों इक्वल नहीं है, फंक्शन की लिमिट एग्जिस्ट नहीं कर रही, तो function is discontinuous at x is equal to two. अगर मॉडुलस फंक्शन आपको क्लियर है तो इस क्वेश्चन में कुछ भी नहीं है। ये देखें जरा, अब इसको भी पूछ रहा है कि ये जीरो पे कॉन्टीन्यूस है या नहीं है, तो जीरो पे वैल्यू तो पता लग गई वन बाय टू। अब जीरो पे लिमिट निकाल दो, कोई ब्रेक तो है नहीं। Limit x tends to zero one minus cos x by x square, जरा लिमिट रख के देखो, रखो one minus cos zero by zero का स्क्वायर, कॉस जीरो कितना होता है, एक होता है, एक में से एक गया, zero by zero, zero by zero, indeterminate form हो जाती है लिमिट की, ठीक है, अनडिफाइंड फॉर्म हो जाती है, तो limit zero by zero form में नहीं आनी चाहिए। उसको अवॉइड करने के लिए इलेवेंथ में पढ़ चुके हैं हम ये, हम क्या करें, तो यहाँ पर हम कोई आइडेंटिटी अपनी यूज़ करते हैं। याद करो वन माइनस कॉस एक्स होता था two sine square x by two, is it okay. तो हम इसको चेंज करने जा रहे हैं two sine square x by two और नीचे है एक्स का स्क्वेयर। अब ध्यान देना, आपके पास एक वैल्यू थी उसमें भैया इलेवेंथ में limit x tends to zero sine x by x कितना होता है, वन होता है, साइन एक्स बाई एक्स। तो एक तो इस टू को उठा के लिमिट के बाहर डाल दो, तो ये बन गया two limit x tends to zero. अब मेरी बात ध्यान से सुनना, यहाँ एक्स के नीचे टू है तो यहाँ मुझे टू नहीं चाहिए, मुझे यहाँ फोर चाहिए, बहुत ध्यान से देखना। तो मैं यहाँ क्या कर रही हूँ कि इसको तो फोर से डिवाइड कर दिया और फोर से इसको मल्टीप्लाई कर दिया, कोई दिक्कत? ये जो फोर से मल्टीप्लाई किया इसको उठा के बाहर ले आई मैं, कोई शक? आगे चलूँ, ये तो कट के हो जाएगा वन बाय टू और इस पर फोकस करो, limit x tends to zero, ये इलेवेंथ का काम है आपका, ऊपर है साइन एक्स बाई टू, नीचे भी एक्स बाई टू का whole square, I can write it that, भाई साइन स्क्वायर था, पावर बाहर ले ली और ये एक्स बाई टू का होल स्क्वायर। अब साइन एक्स बाई टू ऊपर है, एक्स बाई टू नीचे है, एक्स की लिमिट जीरो पे जा रही है तो एक्स बाई टू की जीरो पे जाएगी, तो अकॉर्डिंग टू दैट ये वन का स्क्वायर हो जाएगा और बाहर वन बाई टू है तो ये हो जाएगा one by two into one का स्क्वायर, तो लिमिट आ गई वन बाई टू। और जीरो पे जो फंक्शन की वैल्यू है वो भी क्या है, वन बाई टू, दोनों बराबर है, तो हमारा फंक्शन क्या हो जाएगा, कॉन्टीन्यूस हो जाएगा। तो इस तरह का छोटा मोटा कोई क्वेश्चन अगर आपसे घुमा फिरा कर पूछ लिया जाता है तो वहाँ और बाई चांस आपने कर नहीं रखा तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है कि ये क्या कर दिया। थोड़ा सा अपना दिमाग का भी आपने वहाँ पे यूज़ करना है कि ऐसी कोई चीज़ मैंने पहले पढ़ी है या नहीं पढ़ी है। अभी एक और देखो, छोटा सा यहीं बता रही हूँ मैं। एफ एक्स आपको दे रखा है x by sine three x, अगर एक्स नॉन जीरो है और अगर एक्स जीरो है तो तीन है। बताओ कॉन्टीन्यूस है या नहीं है, देखते हैं है या नहीं है। <laughs> ये यहाँ जो है ना, ये इस पे लिमिट चेक कर लो, limit x tends to zero नहीं आएगा, कॉन्टीन्यूस नहीं आएगा, साइन थ्री एक्स। अब साइन के साथ जो वैल्यू वही यहाँ होनी चाहिए, तो मैं थ्री यहाँ लगा दूँ और थ्री से डिवाइड कर दूँ। भाई जब साइन एक्स बाई एक्स की लिमिट वन है तो एक्स बाई साइन एक्स की भी लिमिट वन होएगी, तो ये तो वन बन जाएगा और ये हो गया one by three into one, one by three, limit one by three और वैल्यू थ्री है, कॉन्टीन्यूस नहीं है। ये कैसा फंक्शन है, डिसकॉन्टीन्यूस है। तो देखो Continuity में जो अभी तक मैंने एनालाइज किया है, कुछ क्वेश्चंस लंबे भी हैं लेकिन आज तक 2010-11 के बाद से लेंथी क्वेश्चन नहीं पूछे गए हैं पिछले 10-12 सालों में, ठीक है। तो जो मैंने आपको बताए हैं ये पाँच छः क्वेश्चन ये कराए हैं मैंने वहाँ लिखे थे, आप इनको कर लें और अपना बेसिक कॉन्सेप्ट को क्लियर रखें। तो Continuity यहाँ आपकी पहली एक्सरसाइज जो स्पेशल Continuity की है मेरे ख्याल से मोर देन आपकी इनफ रहेगी, ठीक है। आगे चलते हैं जिसमें अब हम डिफ्रेंशिएशन देखेंगे। डिफ्रेंशिएशन में भी मैं आपको बता दूं कि 5.2 का कोई क्वेश्चन आज तक एग्ज़ाम में नहीं पूछा गया है पिछले 10 सालों में, ठीक है। तो जरा एक बार डिफ्रेंशिएशन पे चलते हैं, फिर आगे देखते हैं क्या आता है। अब मैंने डिफ्रेंशिएशन के यहाँ कुछ फॉर्मूला लिख दिए हैं, कुछ अभी मैंने छोड़ दिए हैं, उनको हम साथ साथ डिस्कस करते चलेंगे। तो जल्दी से पहले मैं इनको फटाफट रिपीट कर दूं। Differentiation of x is to power n, n x की पावर एन माइनस वन। अगर ए एक्स प्लस बी यानी किसी लीनियर फंक्शन की पावर एन है तो n a x plus b की पावर एन माइनस वन और इसका डेरिवेटिव एन। अब मैं यहाँ एक बात क्लियर कर दूं कि अगर ऐसी कोई डिफ्रेंशिएशन आ जाती है कि एफ एक्स की पावर एन, तो एन आगे एफ एक्स की पावर एन माइनस वन और उसी फंक्शन को हम फिर से डिफ्रेंशिएट कर देंगे। थ्रू आउट द डिफ्रेंशिएशन जब भी कोई पावर आती है तो ये आपका मेन फॉर्मूला रहेगा। कोई भी बड़े से बड़ा फंक्शन है, कितना भी बड़ा, अगर उसकी पूरे की पावर एन है तो सबसे पहले आपने उसकी पावर को आगे लाना है, जो पूरा फंक्शन है उसकी पावर को एक कम कर देना और फिर बचे हुए फंक्शन को आपने क्या करना है, डिफ्रेंशिएट करना है। ठीक है, आपको अगर आपने प्री बोर्ड मेरा देखा है तो प्री बोर्ड में आपका log of x plus one plus x square का अंडर रूट का होल स्क्वायर करके क्वेश्चन था, जो इसी मेथड से आगे जाके सॉल्व हो रहा है। तो इसको छोटा मोटा फॉर्मूला नहीं समझिएगा, थ्रू आउट यही चलता है। ई की पावर एक्स का डेरिवेटिव ई की पावर एक्स होता है, लेकिन अगर ई नहीं है, कोई भी कॉन्स्टेंट की पावर एक्स है तो ए की पावर एक्स लॉग ए आ जाएगा। लॉग एक्स का with base e one by x होता है। अब ध्यान देना, साइन का डेरिवेटिव कोस, कोस का माइनस साइन, टेंजेंट का सीकेंट स्क्वायर, कोटेंजेंट का माइनस कोसिकेंट स्क्वायर, सीकेंट का सीकेंट टेंजेंट और कोसिकेंट का माइनस कोसिकेंट कोटेंजेंट। नोट करने वाली बात क्या है कि जो भी सी पे ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है उनके डेरिवेटिव नेगेटिव है। और यहाँ साथ साथ मैंने लिखा है कि साइन एक्स की जगह अगर साइन ए एक्स हो तो कॉस ए एक्स और ए एक्स का डेरिवेटिव, इसको मैं और थोड़ा सा बढ़ाना चाहूँगी कि आपको दे दिया sine of f x, sine के साथ कोई फंक्शन दे दिया और उसका डेरिवेटिव निकालना है तो वो हो जाएगा कॉस ऑफ एफ एक्स। ठीक है, और एफ एक्स को हम एक बार फिर से क्या कर देंगे, डिफ्रेंशिएट। फॉर एग्जाम्पल आपको दे दिया कि डिफ्रेंशिएट कीजिए sine of x square plus five x plus six को, तो आपने साइन एक्स का जो डेरिवेटिव है वो कॉस होता है, कॉस ऑफ द फंक्शन, यानी कि x square plus five x plus six, और जो फंक्शन बच गया, फंक्शन क्या था, x square plus five x plus six, इसको उठा के फिर डिफ्रेंशिएट कर दो, तो ये हो जाएगा cos of x square plus five x plus six और ये हो जाएगा two x plus five. Simple, बस ये फंडा अगर आपको समझ आ जाता है तो डिफ्रेंशिएशन फिर थोड़ी आसान हो जाएगी, ज़्यादा फॉर्मूला नहीं है डिफ्रेंशिएशन में, कुछ ये हैं और कुछ इनवर्स फंक्शन के हमारे फॉर्मूला आ जाएंगे। 5.3 पर चलेंगे जो कि हमारे इम्प्लिसिट फंक्शंस का डेरिवेटिव है। अच्छा, दो मेन फॉर्मूला और रह गए हैं डिफ्रेंशिएशन के, जो मैं यहाँ साइड में लिख देती हूँ। एक है अपना दो फंक्शन की मल्टीप्लिकेशन का डेरिवेटिव u इंटू we, तो u as it is, first function as it is, second का derivative, second as it is, first का डेरिवेटिव। और अगर दो फंक्शंस के डिवीजन को डिफ्रेंशिएट करना है तो डिनोमिनेटर का square, denominator as it is, numerator का डेरिवेटिव और numerator as it is, denominator का डेरिवेटिव। एक हमारा चेन रूल आ जाता है, ठीक है, चेन रूल की कम ज़रूरत पड़ती है, डायरेक्ट ही मैं तो करवाना प्रेफर करती हूँ। वाई फंक्शन है यू का, और u फंक्शन है x का, तो यहाँ से हम निकालेंगे dy by d u और यहाँ से हम निकालेंगे d u by d x, but हमें फाइंड करना है dy by d x, तो वो हो जाएगा dy by d u into d u by d x. This is called chain rule. Y u पे डिपेंड कर रहा है, u x पे डिपेंड कर रहा है, तो अल्टीमेटली y किस पे डिपेंड कर रहा है, x पर डिपेंड कर रहा है। अब मैं आपको बता दूं इम्प्लिसिट फंक्शंस। भाई इम्प्लिसिट फंक्शन बीच में कुछ रह जाए आपको लगे तो मैंने पूरा चैप्टर कवर किया हुआ है, यूट्यूब पे डाला हुआ है, वहाँ से आप हेल्प ले सकते हो। इम्प्लिसिट फंक्शन वो होते हैं जिनमें y अलग नहीं निकल सकता। क्लियर है? एक सीधा हम एक क्वेश्चन ले लेते हैं। ये आपकी 5.3 का सेकंड क्वेश्चन है, two x plus three y is equal to sine y, और प्रैक्टिस में ये सातवां क्वेश्चन है। वैसे तो मैं दो तीन क्वेश्चन और एक्स्ट्रा करवा चुकी हूँ, लगभग दसवां क्वेश्चन है ये। अब इसमें ये कह देता है कि find d y by d x, तो y तो कहीं आ ही नहीं रहा, इसको इधर लाओगे three y minus sine y, y is equal to तो नहीं आ रहा भाई। अगर मैंने अभी कराया था y is equal to sine of x square plus five x plus six, तो मैंने डायरेक्ट डिफ्रेंशिएट कर दिया था। इनमें क्या करें, यहाँ हम लिखेंगे differentiating with respect to x. जब आप x के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करते हो तो आप क्या लगाते हो, d by d x, तो आप यहाँ भी d by d x लगाओगे, आप यहाँ भी d by d x, derivative with respect to x. D by d x का क्या मतलब है, derivative with respect to x, differentiation with respect to x. ठीक है, तो टू तो बाहर आ जाएगा और ये बच जाएगा x का डेरिवेटिव। x का फॉर्मूला मैं नहीं लिख पाई, वन आ जाएगा। थ्री, ये भी बता दूं, जो जो आइडेंटिटीज आती जाएंगी मैं साथ साथ यहाँ लिखती भी जाऊंगी क्योंकि बहुत ज़्यादा टाइम इसमें लग जाएगा नहीं तो। अब आपके पास आ गया के एफ एक्स, तो के को बाहर ले लो और एफ एक्स का डेरिवेटिव निकाल दो। ये दोनों रिजल्ट्स मैं यहाँ यूज कर रही हूँ। मैंने टू को बाहर निकाला, एक्स की डिफ्रेंशिएशन कर दी, तीन को बाहर निकाला, वाई की डिफ्रेंशिएशन कर दी, और साइन वाई की भी अभी हम साथ साथ करेंगे, ध्यान देना। एक्स का डेरिवेटिव वन हो जाएगा, तीन ये हो गया d y by d x, और साइन वाई का डेरिवेटिव होगा कोस वाई, और y को फिर करना पड़ेगा तो ये आ जाएगा dy by D x. अब इसका क्या बेनिफिट है कि dy by D x अलग कर लो, इसको इधर ले आओ, टू को राइट में, या इसको उधर ले जाओ, टू वन जा टू, थ्री को उधर ले जाओ, तो ये बनेगा cos y d y by d x minus three. तो दोनों में से d y by d x को मैंने ले दिया कॉमन, इस टर्म को इसके नीचे ले आओ, तो two by cos y minus three is equal to d y by d x. ये हमारी डिफ्रेंशिएशन आ जाएगी इस पर्टिकुलर फंक्शन की, और इसमें y और x दोनों आपको मिल सकते हैं, ऐसा नहीं है कि y नहीं मिलेगा। और ये क्वेश्चन आपका 2019 में वेरी शॉर्ट में आया हुआ है और 5.3 का सेकंड क्वेश्चन है ये आपका इम्प्लिसिट फंक्शन का। आगे बढ़े, देखिए एक्सरसाइज 5.3 का सेकंड, थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ क्वेश्चन आपका 2019 में पूछा गया है। Second, third, fourth, fifth, second मैंने करा दिया है, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ आप इसी तरह कर सकते हो, नहीं कर पाओ तो मेरे चैनल पर आप 5.3 देख लेना। मैं दो तीन ऐसे क्वेश्चन आपको कराने जा रही हूँ जो कि आपके <clears throat> 2020 में आया हुआ है लेकिन आपकी एक्सरसाइज में नहीं है। देखना जरा ध्यान से कि x है आपका two cos theta minus cos two theta और y है आपका two sine theta minus sine two theta, और आंसर भी दे रहा है कि प्रूव करो कि dy by D x आपका tangent three theta by three theta by two, यहाँ है भाई ये थ्री थीटा बाय टू है, ये ट्वेंटी ट्वेंटी में आया है और आपकी बुक में नहीं है, ठीक है। तो जल्दी से लेते हैं, ये छः सात आठवां क्वेश्चन मैं इसको डाल रही हूँ, वैसे मैं कई करवा चुकी हूँ। यहाँ से with respect to theta differentiate करो, d x by d theta minus two sine theta, cos two theta की हो जाएगी माइनस, एक माइनस पहले से है, प्लस साइन टू थीटा, और टू थीटा को करोगे तो टू आ जाएगा, ठीक है। समझ आ गई बात आपको। इसको आप टू कॉमन ले सकते हो भाई, इसमें आप टू कॉमन ले सकते हो, तो ये हो जाएगा sine two theta minus sine theta, ये आ गया वन। अब इस पे आ जाओ तो d y by d theta बनेगा two cos theta minus two cos two theta, इसमें से भी टू कॉमन ले लो, ये बन गया two. D y by d x कैसे बनेगा, इन दोनों के डिवीजन से d y by d x बनेगा d y by d theta divided by d x by d theta, ठीक है। अब ध्यान दो, two into cos theta minus cos two theta और ये two sine two theta minus sine theta, और टू से टू कैंसिल हो गया, ये आ गया आंसर, जबकि उसने कहा है कि आपका आंसर आना चाहिए टेंजेंट में।
अब सिंपल प्लस वन का सी डी फॉर्मूला आप अप्लाई कर दीजिए। सी डी फॉर्मूला जब हम लगाएंगे तो हमारे पास क्या फॉर्मूला था, आपको इधर दिख रहा होगा, मैं लिख दूं। Cos C minus cos D होता है minus two sine C plus D by two और sine C minus D by two, और sine C minus sine D होता है two cos C plus D by two और sine C minus D by two. तो यहाँ ये फॉर्मूला आप अप्लाई करो। ऊपर आ, ये है theta minus cos two theta मैं ले रही हूँ, तो ये बन जाएगा टू साइन, इन दोनों का बाहर माइनस पहले से, इन दोनों का sum theta plus two theta का सम हो जाएगा थ्री थीटा बाय टू, और साइन सी माइनस डी तो theta minus two theta minus theta by two, ध्यान देना मेरी बात पर, और डिवाइडेड बाय ये आ जाएगा two cos C plus D three theta by two और साइन सी माइनस डी यानी थीटा बाई टू। यहाँ पर ध्यान करो, हमारी एक आइडेंटिटी होती थी sine of minus theta is equal to minus sine theta, तो इस माइनस को यहाँ से हटाकर बाहर ले आओ तो ये प्लस हो जाएगा, टू से two cancel, sine theta by two से साइन थीटा बाई टू और साइन बाय कॉस हमारा हो जाएगा tangent three theta by two. थोड़ा सा चेंज इसमें क्या था कि आपको आइडेंटिटी लगानी पड़ रही है सॉल्व करते टाइम। और इम्प्लिसिट के जिस क्वेश्चन के चक्कर में मैं पैरामीट्रिक फॉर्म ले गई थी वो ये क्वेश्चन है, ये आपकी बुक में नहीं है, लेकिन हमें इसमें d y by d x find करना है। तो वाई सेपरेबल तो है नहीं, तो दोनों तरफ डिफ्रेंशिएट कर दो, तो ये हो जाएगा भाई d by d x of x cube, बस तुमने ना लॉजिक समझना है, d by d x of y cube, और जब यहाँ डी बाई डी एक्स लगाओगे तो थ्री ए कॉन्स्टेंट है बाहर आ जाएगा, और ये हो जाएगा d by d x of x y, ये हो जाएगा थ्री एक्स स्क्वेयर, ये हो जाएगा three y square d y by d x, और ये हो जाएगा three a u into v से x as it is, y का derivative plus y as it is x का डेरिवेटिव। तीन है ना, तीनों में है इसलिए कट जाएगा, तीनों में है इसलिए कट जाएगा, कॉमन आ जाएगा। तो ये हो गया x square plus y square d y by d x is equal to a x d y by d x, ये अंदर चला गया, प्लस ए वाई, इन दोनों को इकट्ठा कर लो, इधर ले आओ, y square minus a x, और d y by d x की जगह मैंने लिख दिया वाई डैश, और ये हो गया ए वाई, और ये उधर जाकर हो गया x square. D y by d x की वैल्यू निकालनी है तो इसको तो एज इट इज लिख दो, और ये हो जाएगा a y minus x square by y square minus a x. तो ये भी आपका इम्प्लिसिट फंक्शन का एक एग्जाम्पल है डिफ्रेंशिएशन का।
आज एक ही लेक्चर में मैं पूरा चैप्टर कवर नहीं कर पाऊँगी। 5.4 तक आप ये मान के चलें कि आपका यहाँ कवर हो जाता है। 5.4 तक में जो रह जाती हैं एक्सरसाइज उनमें से आपके वन वन मार्क के ही पूछे गए हैं। क्लियर है? अब जो मेन है वो 5.5, 6 और 7 ये आ जाती है। 8 रोल्स थ्योरम में से भी कोई क्वेश्चन पिछले पाँच छः सालों में तो आया नहीं है। तो अगले लेक्चर में मैं आपको 5.5 से कंटिन्यू करूँगी। 5.4 का भी कोई भी क्वेश्चन आपका मेरी तो नज़र में आया नहीं है, एग्ज़ाम में आया हो, कोई एक दो क्वेश्चन होंगे तो मैं आपको नेक्स्ट लेक्चर में कराऊंगी। तो इसे हम अगले लेक्चर में कंटिन्यू करेंगे। लेक्चर समझ आए, पसंद आए तो ज़रा लाइक कर देना, शेयर कर देना और सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लेना। Thank you.